Hey guys, welcome back to my YouTube channel once again. My name is Adish Khankal. आप सभी लोगों का स्वागत है यहाँ पे कंटिन्यूएशन ऑफ Straight Lines. आज है यहाँ पे लेक्चर नंबर 5 फॉर HSC class 11। बच्चों यहाँ पे हम लोग ने अब तक क्या पढ़ाई किया आप लोगों ने अगर नहीं देखा होगा तो प्लीज जाकर देख लेना। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रहा हूँ पूरा Playlist का, जरूर जाकर चेक करें लेक्चर नंबर 1 से लेकर लेक्चर नंबर 4 तक का। खासकर लेक्चर 3 एंड लेक्चर 4 को तो जरूर देखें, because लेक्चर 1 एंड 2 थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट था, हम लोग ने उसको ऑलरेडी डील कर लिया। आप लोगों ने अगर देखा रहेगा तो अच्छी बात है, बट अगर नहीं देखा रहेगा तो वो अलग कॉन्सेप्ट है। बट लेक्चर नंबर 5 जो हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं, जो वो लेक्चर नंबर 3 एंड लेक्चर नंबर 4 से पूरी तरह से एक मिक्स ये जो मिला हुआ है, अगर आप लोग को वो सारा चीजें समझ में आया रहेगा तो ही आप कंटिन्यूएशन कर सकते हैं लेक्चर 5 को। तो लेक्चर 5 में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, we are going to continue with exercise 5.3। अगर आपने टेक्स्ट बुक में देखा रहेगा तो 5.3 में क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 15 तक क्वेश्चंस थे। तो बहुत सारे क्वेश्चंस होने के वजह से हम लोग ने पिछले लेक्चर में क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 8 तक ही लिया था। आज हम यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 9 से स्टार्ट करेंगे एंड 15 तक सारे क्वेश्चंस को खत्म करेंगे। वैसे एक और बात बता देता हूं बच्चों, लेक्चर 1 जो हमारा लेक्चर नंबर 4 था, इसके पहले का जो लेक्चर था उसमें जो भी हम लोग ने कॉन्सेप्ट पढ़े वो काफी बेसिक्स थे, बट आज हम लोग जो क्वेश्चंस पढ़ने वाले वो वैसे भी बेसिक ही है, हम वैसे देखने जाएंगे तो बेसिक ही बोल सकते हैं, बट पिछले जो लेक्चर है उसे थोड़े एडवांस्ड है, तो हम लोग को यहाँ पे बहुत सारी चीजें समझनी है। इसलिए फिर से बोलता हूँ लेक्चर 3 को अच्छी तरह से देखे। वो आप मैंने Forms of Equations के 5 फॉर्म बताए थे आप लोग को, अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज जाकर देख लेना, उसका नोट्स बना देना ताकि आप यहाँ पे रेफर करने में आपको आसानी हो सके, नहीं तो आपको कुछ भी नहीं समझेगा। तो अगर आपने वो सारे वीडियोस देखे रहेंगे तो अच्छी बात है। Let's begin with our topic. Question number 9 क्या बोलता है, find the x and y intercepts of the following lines. उसमें सब क्वेश्चन नंबर ए है x upon three plus y upon two is equal to one. बच्चों फॉर those people उनको पता रहेगा डबल इंटरसेप्ट फॉर्म करके एक टॉपिक हमने पढ़ा था लेक्चर 3 में, तो वो भी एक Forms of Equation का ही टॉपिक था। वहां पे हम लोग ने पढ़ाई किया था बच्चा डबल इंटरसेप्ट फॉर्म का क्या फॉर्मूला होता था, वो ऐसा कुछ होता था x upon a plus y upon b is equal to 1, जहां पे a actually stood for क्या, a मतलब क्या था, a was the x intercept and b was the y intercept. तो जब भी आपके पास ऐसा कोई एक लाइन होता है जिसके x intercept भी आपको पता हो एंड y intercept भी आपको पता हो, तो आप इक्वेशन कुछ इस, इस हिसाब से बना सकते थे x upon a plus y upon b is equal to 1। तो अभी क्या दिख रहा है मालूम है मुझे, जो क्वेश्चन दिख रहा है वहां पे x upon three plus y upon two is equal to 1, वो मेरे इस पर्टिकुलर इक्वेशन जैसा ही कुछ दिख रहा है, तो मैं कंपेयर कर सकता था। अगर मैंने यहाँ पे कंपेयर किया तो आप देख सकते हो बच्चे, दोनों को कंपेयर करने के बाद आपको a का वैल्यू क्या मिल रहा है, तो a का वैल्यू 3 दिख रहा है एंड b का वैल्यू यहाँ पे 2 दिख रहा है। बट सभी लोगों को पता है a मतलब x intercept होता है एंड b मतलब y intercept होता है, एंड उन्होंने हमसे x and y intercept ही मांगा था, तो ये क्वेश्चन यहाँ पे ही खत्म हो जाता है। The x and y intercepts are 3 and 2 respectively and it was as simple as that. तो क्वेश्चन बहुत सिंपल था, पहला ही सब क्वेश्चन था तो बहुत चिंदी लगा होगा आप लोग को, बट इसके लिए आपको ये डबल इंटरसेप्ट फॉर्म पता होता तो ही आप लोग को ये इजी लगता, बट डबल इंटरसेप्ट फॉर्म उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। अब जाते हैं बच्चों यहाँ पे सब क्वेश्चन नंबर बी के पास। तो three x upon two plus two y upon three is equal to one है। अगर हम लोग देखेंगे बच्चों तो यहाँ पे बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन क्या होता है, बच्चे बोलते हैं डायरेक्टली कि यहाँ पे तो ए का वैल्यू टू रहेगा एंड बी का वैल्यू तो थ्री रहेगा, एज सिंपल एज that. बिल्कुल नहीं। If you have a very careful look, three x upon two plus two y upon three is equal to one को हम डायरेक्टली कंपेयर नहीं कर सकते, बिकॉज जो कंपेरिजन वाला जो हमारा इक्वेशन था वो था एक्स अपॉन ए, मतलब न्यूमरेटर में एक्स होना चाहिए एंड न्यूमरेटर में ही वाई होना चाहिए होता है हमारा। तो यहाँ पे एक न्यूमरेटर में थ्री एक्स एंड दूसरे न्यूमरेटर में बच्चों टू वाई है, तो ये नहीं चलेगा। तो आपको न्यूमरेटर को कैसे भी करके सिर्फ एक्स एंड सिर्फ वाई के रिप्रेजेंटेशन में लाना पड़ेगा, मतलब वो जो थ्री एंड टू है उसको नीचे लाना पड़ेगा। तो how do you do that बच्चों, सिंपल है, वो नीचे लाएंगे मतलब कैसे लिख सकते हैं हम लोग, we can write this as x upon two upon three. तो जो थ्री है वो नीचे लेके आया मैं, तो टू अपॉन थ्री हो गया and y upon three upon two कर दिया। तो जो न्यूमरेटर था मेरा टू वो नीचे गया तो वो डिनोमिनेटर बन गया, तो three upon two is equal to one. Now can I compare this with the double intercept form? Yes, of course I can, because अभी numerator are consisting of x and y respectively, perfectly comparison हो रहा है। तो if I compare this I get the value for a, a का वैल्यू यहाँ पे टू बाई थ्री होगा एंड बी का वैल्यू यहाँ पे थ्री बाई टू होगा, जो कि मेरे x intercepts and y intercepts respectively होंगे। एंड इस हिसाब से मैंने ये भी क्वेश्चन कंप्लीट कर दिया। Very easy to understand so far guys, सबको समझ में आ रहा है। अब जाते हैं बच्चों सब क्वेश्चन नंबर सी के पास। आपको पता है बच्चों यहाँ पे थोड़ा एक इंटरेस्टिंग बात बताना चाहता हूं। Two x minus three y plus twelve is equal to zero, ये कोई भी एंगल से मेरे पिछले वाले जो ड-, डबल इंटरसेप्ट फॉर्म की तरह दिख नहीं रहा है। आपको पता है बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो अलग-अलग तरीके हैं। दो अलग-अलग तरीके क्या-क्या है। सबसे पहला कि इसको मैं डबल इंटरसेप्ट फॉर्म के तरीके में लिख सकता हूं। कैसे लिख सकता हूं मालूम है? पहले मैं इसको ट्वेल्व को वहां पे लेके जाऊंगा राइट हैंड साइड में and then what I am going to do is divide throughout by minus twelve कर दूंगा। तो उससे क्या होगा, सारे चीजें divide throughout by minus twelve होने के वजह से मेरा two and minus twelve divide होगा तो वो एक्स अपॉन माइनस सिक्स देगा, फिर, अ, थ्री वाई को माइनस ट्वेल्व से डिवाइड करने पर वो प्लस होगा, थ्री वन जा थ्री फोर जार होगा, एंड ऐसे करके भी आपको ए का वैल्यू एंड बी का वैल्यू मिल सकता है। You know that part and you can do that on your own as well. आप ट्राई करके देख सकते हैं, आपको कैसे भी करके इसको डबल इंटरसेप्ट फॉर्म की तरह दिखना चाहिए, x upon a plus y upon b is equal to one. But एक और मेथड है विच वी कैन डू, वो मेथड मैंने अभी तक आपको नहीं सिखाया है, तो बच्चों थोड़ा टेंशन मत लेना, डरना मत, अभी फिलहाल के लिए इसको समझ लेना। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आप लोग को वो शॉर्टकट बताने वाला हूं, एंड मैं फिर से बोलता हूं वो शॉर्टकट मतलब मैंने निकाला वो शॉर्टकट नहीं है, that is the formula itself. वो फॉर्मूला है जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में आपके लिए काम आने वाला है, एंड वो फॉर्मूला है x intercept and y intercept निकालने का when the equation is in the standard form. आप देख सकते हो बच्चों two x minus three y plus twelve is equal to zero ये कंप्लीटली स्टैंडर्ड फॉर्म में है, तो आपको x intercept and y intercept निकालने का एक फॉर्मूला है।
वो फॉर्मूला मैं अभी के अभी बता देता हूं आपको। वो फॉर्मूला क्या है मालूम है? Two x minus three y plus twelve is equal to zero में एक्स इंटरसेप्ट निकालने का फॉर्मूला होता है minus c upon a. Okay, minus c divided by a. यहाँ पे c and a are nothing but हमारे स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लिखते थे ना a x plus b y plus c is equal to zero, वो ए बी सी है। तो माइनस सी मतलब माइनस ट्वेल्व हो जाएगा डिवाइडेड बाय ए मतलब टू है, तो minus twelve divided by two will become minus six. खत्म हो गया, आपको एक्स इंटरसेप्ट मिल गया। तो उसके लिए आपको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए था माइनस सी अपॉन ए। अगर वाई इंटरसेप्ट निकालना रहेगा तो फॉर्मूला क्या होगा, सेम होगा, सिर्फ माइनस सी अपॉन ए के जगह पे माइनस सी अपॉन बी हो जाएगा। And that's how minus c मतलब फिर से माइनस ऑफ ट्वेल्व होगा डिवाइडेड बाय बी का वैल्यू माइनस थ्री है, तो minus twelve upon minus three, minus minus gets cancel, twelve upon three, आपको यहाँ पे फोर मिल गया। So there are two approaches. अगर ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो आप दोनों अप्रोच से कर सकते हैं। डबल इंटरसेप्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके इस इक्वेशन को आप ए और बी का वैल्यू निकाल सकते थे, मतलब x intercept and y intercept, या फिर आप डायरेक्टली स्टैंडर्ड फॉर्म में ये फॉर्मूला को समझ कर भी कर सकते थे, जहां पे एक्स इंटरसेप्ट निकालने का फॉर्मूला होता है minus c upon a and y intercept निकालने का फॉर्मूला होता है माइनस सी अपॉन बी। तो ये दोनों फॉर्मूला अगर आपको पता रहेगा, पता होना ही चाहिए, because लिख कर रखो बच्चों, ये एग्जाम में आपको काफी जगह पे काम आने वाला है, स्पेशली नेक्स्ट लेक्चर में भी ये काम आ सकता है। फाइन, चलो क्वेश्चन नंबर नाइन खत्म हो गया। Let's move for question number ten now. Find the equations of lines which contains the points A 1, 3 and the sum of whose intercepts of the co on the coordinate axis is 0. यहां से थोड़ा क्वेश्चन आज एडवांस होने वाला है, क्वेश्चन थोड़े लेंथी है आज के लेक्चर में, थोड़ा टाइम जा सकता है, तो अच्छी तरह से समझना। इन्होंने बोला find the equations of lines. इसका ये मतलब होता है कि मेरे पास सिर्फ एक ही इक्वेशन नहीं आने वाला है, मेरे पास दो या फिर उससे ज्यादा इक्वेशंस आ सकते हैं। तो मुझे बहुत सारे लाइंस मिल रहे हैं, उसके इक्वेशंस निकालने। तो उन्होंने क्या बोला, which contains the point A one comma three and the sum of whose intercepts on the coordinate axis is zero. Okay, which contains the point A one comma three को रहने दो। Sum of whose intercepts, sum of whose intercepts मतलब इंटरसेप्ट्स का सम मुझे जीरो मिल रहा है। अब इंटरसेप्ट्स को हम डिनोट करते हैं ए एंड बी से। तो उन्होंने हमें एक, एक कंडीशन देकर रखा है बच्चों, उन्होंने बोला है sum of the intercept zero है, इसका मतलब है a plus b is equal to zero है। ये सबसे पहला कंडीशन आपको समझ में आना चाहिए। A plus b is equal to zero का मैं लिख सकता हूं, therefore b is equal to minus a। आप चाहो तो a is equal to minus b भी लिख सकते थे, b is equal to minus a भी लिख सकते हो, दोनों भी सेम है। मैंने इसको इक्वेशन नंबर वन करके मार्क नहीं किया है, बट आप मार्क करके रखना बच्चों अगर आपको करना है तो। अब ध्यान से देखो बच्चों, b is equal to minus a करके अगर आप लोग को मिल गया, ये आप लोग ने यहाँ पे किया, now I am going to use the double intercept form. अब आप सोच में पड़ रहे होंगे मैं डबल इंटरसेप्ट फॉर्म क्यों यूज कर रहा हूं, because मेरे पास यहाँ पे a का वैल्यू भी है, b का वैल्यू भी है, मतलब दोनों एक दूसरे के टर्म्स में है ना, b is equal to minus a। तो what I am going to do is I am going to use the double intercept form. Double intercept form मतलब x upon a plus y upon b is equal to one होता है। जहां पे बच्चों ध्यान से सुनना, आप लोगों को x अपॉन ए है तो वहाँ पे आप x अपॉन ए ही लिखोगे, प्लस y upon b है, वहाँ पे b के जगह पे माइनस ए डालोगे। आपने माइनस ए कैसे डाल दिया बच्चों? Because हम लोग ने ऊपर देखा है b is equal to minus a, अब जाकर हमने उसको यहाँ पे कंडीशन में डाल दिया is equal to 1। हमने ऐसा क्यों किया होगा? I hope सभी लोगों को पता है बच्चों। अब यहाँ पे x upon a plus y upon minus a is equal to 1 है, तो आप लोग के पास डिनोमिनेटर a है, है because वो माइनस तो ऊपर जा सकता है तो उसका टेंशन नहीं है। आप लोग के पास अभी जो भी है वो a के टर्म्स में। बट बच्चों क्वेश्चन को ध्यान से देखना, ये जो भी लाइन है उसके पास एक पॉइंट है ए वन कॉमा थ्री। अगर बच्चों मैं बोलूँगा कि this particular line contains the point A one comma three, तो कहना है से A one comma three is satisfying the equation. If it satisfies the equation बच्चों, तो क्या मैं x के जगह पे 1 का वैल्यू डाल सकता हूँ एंड y के जगह पे 3 का वैल्यू डाल सकता हूँ। ये हमने नाइन्थ एंड टेंथ में पढ़ाई किया था कि any point lying on the equation satisfies the equation. That means that particular point जो है वैल्यू है उसका, वो x का एंड y का वैल्यू डाला जा सकता है। मतलब यहाँ पे जो आपका इक्वेशन मिला है वहाँ पे x के जगह पे आपको 1 डालना है, y के जगह पे आपको 3 डालना है। तो ये क्या हो जाएगा मालूम है, it will become 1 upon a हो जाएगा, because x के जगह पे 1 डाल दिया एंड b y के जगह पे 3 डाल दिया, तो 3 upon minus a is equal to 1। आपको सबको पता है बच्चों, वो माइनस ए नीचे जो दिख रहा है वो ऊपर प्लस के साथ आएगा तो वो माइनस हो जाएगा। It will become 1 upon a minus 3 upon a is equal to 1। अब इसको सॉल्व करना बड़ा आसान है गाइस, डिनोमिनेटर तो सेम होने की वजह से मर्ज कर सकते हो, तो 1 माइनस 3 होगा, that is minus two upon a is equal to 1। आप ए को वहाँ पे शिफ्ट कर लो तो आपको ए का वैल्यू मिल जाएगा and a is equal to minus two हो जाएगा। आपको सबसे पहला एक इंटरसेप्ट मिल चुका है बच्चों, ए का वैल्यू मिला है माइनस टू। अब बी का वैल्यू निकालना रहेगा तो आपको तो पता है वहाँ पे b is equal to minus a. बच्चों ए का वैल्यू ही माइनस टू है तो बी का वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ माइनस टू बन जाएगा, तो बी का वैल्यू हो जाएगा 2। सो, सो that आप लोग ने ये सब जो कंडीशन किया है उसके वजह से आपको एक्स इंटरसेप्ट का वैल्यू एंड वाई इंटरसेप्ट का वैल्यू मिल चुका है minus two and plus two respectively. But हमें यहाँ पे इन्होंने x intercept and y intercept मांगा नहीं था, इन्होंने हमसे इक्वेशन मांगा था, तो हम फिर से वही यूज करेंगे, डबल इंटरसेप्ट फॉर्म। अब डबल इंटरसेप्ट फॉर्म ही यूज करेंगे फिर से, जो कि formula x upon a plus y upon b is equal to 1। इस बार अभी आपको जो ए एंड बी के वैल्यूज मिले वो यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करोगे आप लोग, तो क्या हो जाएगा x upon minus two plus y upon two is equal to 1। अभी x एंड y का वैल्यू डालना नहीं है, तभी हमने x एंड y का वैल्यू इसीलिए डाला था ताकि हमें a एंड b का वैल्यू मिल सके। अभी हमें इक्वेशन निकालना है ना, एक स्टैंडर्ड इक्वेशन, एक जनरल इक्वेशन, तो x and y will remain x and y itself. समझ में आ गया? अब आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो, multiply throughout by minus two भी कर सकते हो, मैंने शायद वही किया है। Absolutely if I multiply this throughout by minus two तो यहाँ पे x अपॉन माइनस टू में माइनस टू कैंसिल हो जाएगा, x बचेगा। फिर माइनस टू से मल्टीप्लाई करोगे तो वो हो जाएगा माइनस वाई, एंड फिर माइनस टू से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा माइनस टू। या तो आप इसको इक्वेशन को ऐसे ही रख सकते हो, नहीं तो माइनस टू को लेफ्ट में लेके जा सकते हो, तो आप लिख सकते हो x minus y plus two is equal to zero and आपको यहाँ पे एक इक्वेशन मिल गया। A very simple thing to understand. अब बहुत सारे बच्चों को लगता है कि यहाँ पे क्वेश्चन खत्म हो चुका है and we have got an equation, but ध्यान से देखो क्वेश्चन आप लोग ने ठीक से पढ़ा नहीं है शायद से, या फिर मैंने आप लोग को बताया था आपने ध्यान से सुना नहीं। उन्होंने बोला था find the equations of lines. इसका मतलब है कि यहाँ पे सिर्फ एक लाइन नहीं है, यहाँ पे सिर्फ एक इक्वेशन नहीं बन रहा है। बट इक्वेशन तो मुझे एक ही मिल गया, x minus y plus two is equal to zero. अब एक और इक्वेशन कहां से आ सकता है? ये कंडीशन जरा सोचने वाली बात है एंड बिलीव मी ये मैं बोल रहा हूं इसलिए आपको इजी लग सकता है, बट अगर आप खुद सोचते तो शायद से आप वो लिखते भी नहीं, आप वो गलती कर बैठते। X minus y plus two is equal to zero आपको एक पहला इक्वेशन मिल चुका है। अब दूसरा क्या, अगर आप फिर से देखोगे बच्चों sum of the intercept is zero में a plus b is equal to zero जब मैंने लिखा था तो मैंने बताया था कि b is equal to minus a is one of the conditions, जिसके वजह से हमने डबल, uh, इंटरसेप्ट हम जो हम लोग ने यूज किया उससे हमें एक इक्वेशन मिल गया। बट आपको पता है बच्चों a plus b is equal to zero में एक और कंडीशन हो सकता है कि a का वैल्यू जीरो भी हो सकता है एंड b का वैल्यू भी जीरो हो सकता है। मतलब a plus b can be zero तभी भी हो सकता है जब a and b are, uh, दो नंबर्स विद डिफरेंट साइंस, मतलब एक होगा प्लस टू तो दूसरा होगा माइनस टू, तो भी जीरो आ सकता है। That is also one of the condition जो हमने पिछले में देखा। बट अभी ऐसा भी कंडीशन हो सकता है ना कि ए का वैल्यू जीरो भी हो सकता था एंड बी का वैल्यू जीरो भी हो सकता था, because zero plus zero करने पर भी तो जीरो मिल रहा है, राइट ना guys. So this is also one of the condition जो बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं and this condition shouldn't be forgotten. Okay, आप लोग को भूलना नहीं है। So this is the second condition. तो a का वैल्यू जीरो एंड b का वैल्यू जीरो है। बच्चों हम लोग ने x intercept के बारे में पढ़ाई किया है, हमने y intercept के बारे में पढ़ाई किया है, तो हमें पता है बच्चों x intercept वो होता है जहां पे लाइन x axis को कट करता है एंड y intercept वो होता है जहां पे लाइन y axis को कट करता है। अब यहाँ पे x intercept zero है, मतलब ये लाइन x axis को कट ही नहीं कर रहा है। एंड यहाँ पे बच्चों अम, क्या बोलते हैं अपना y intercept भी जीरो है, मतलब वो y axis को भी कहीं कट नहीं कर रहा है, इनफैक्ट जीरो जीरो को कट कर रहा है। मतलब क्या मैं बोल सकता हूँ ये जो इक्वेशन बन रहा है ये कौन से लाइन का है, this line is passing through the origin. Okay, इसलिए उसका x intercept zero है, उसका y intercept zero है, because the line is passing through the origin. मतलब आपके पास एक पॉइंट है बच्चा, वो जो लाइन जो पास हो रहा है वो ओरिजिन से पास हो रहा है, मतलब उसका वन ऑफ द पॉइंट्स क्या है बच्चों, उसका वन ऑफ द पॉइंट है जीरो कॉमा जीरो, बराबर है। तो यहाँ पे मैं डबल इंटरसेप्ट फॉर्म नहीं यूज कर सकता, क्योंकि डबल इंटरसेप्ट फॉर्म करने के लिए आपका ए एंड बी का वैल्यू नॉन जीरो होना चाहिए होता है, x upon a, y upon b, non zero, but यहाँ पे तो जीरो है, तो I can't use double intercept form over here. तो मैं यहाँ पे क्या यूज करने वाला हूँ मालूम है, I am going to use the which formula use कर सकते हैं हम। यहाँ पे पॉइंट है मेरे पास एंड स्लोप निकाल सकते हैं हम। यहाँ पे बच्चों पॉइंट स्लोप फॉर्म यूज कर सकते हैं। So I am going to use point slope form. ध्यान से सुनना, पॉइंट स्लोप फॉर्म का फॉर्मूला क्या होता है, y minus y one is equal to m into x in x minus x one. बच्चों यहाँ पे ना मैं आप लोगों को एक छोटा सा हिंट देने वाला हूँ, जो कोई मैंने खुद सोचा हुआ या फिर खोजा हुआ नहीं है। ये एक स्टैंडर्ड है, पिछले लेक्चर में मैंने नहीं बताया, आज के लेक्चर में बताना जरूरी है, नोट करके रखना। पॉइंट स्लोप फॉर्म में हमें पता है y minus y one is equal to m into x minus x one use करते हैं, बट अगर आप लोग को पता है कि वो जो लाइन है वो ओरिजिन से पास होने वाला है, अगर वो जो लाइन है वो ओरिजिन से पास होने वाला है, तो आपको पॉइंट स्लोप फॉर्म बार बार y minus y one is equal to m into x minus x one लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। डायरेक्टली एक फॉर्मूला लिख सकते हैं, वो कौन सा फॉर्मूला मैं आपको बताता हूँ इसके बाद के स्टेप में। तो y1 यहाँ पे जीरो होगा, y, x1 यहाँ पे जीरो होगा, तो y minus zero is equal to m into x minus zero, because x1 y1 are the point of coordinate of origin, तो जीरो जीरो है, आपको मिलेगा y is equal to m x. लिख कर रखो बच्चों, whenever a line passes through the origin, the equation of a line directly could be expressed as y is equal to mx. लिख कर रखो, अभी के अभी लिखो, लिखा। Whenever a line passes through the origin, the equation is equal is y is equal to mx. काम खत्म। समझ में आएगा, y is equal to mx plus c जैसा था ना, वैसे y is equal to mx, but यहाँ पे प्लस c नहीं है बिकॉज यहाँ पे y कोऑर्डिनेट भी, सॉरी अपना y, uh, इंटरसेप्ट भी जो है वो भी जीरो है, तो mx हो जाएगा, बस इतना ही है, आप डायरेक्टली लिख सकते हो। ओके, तो y is equal to mx हो गया। अब आप बोलोगे सर y तो ठीक है, x तो ठीक है, बट m का वैल्यू नहीं है, सॉल्व कैसे करें? अरे करेंगे ना। अब बच्चों हम लोग को पता है कि the line contains the point A one comma three, ये जो लाइन है उसके पास भी ए वन कॉमा थ्री है, तो यहाँ पे मैं x एंड y का वैल्यू वन एंड थ्री डाल सकता हूँ। तो y is equal to m x क्या बन जाएगा बच्चों, it will become three is equal to m into one, because y का वैल्यू थ्री है एंड x का वैल्यू वन है, तो m into वन तो m होता है, तो आपको यहाँ पे m का वैल्यू थ्री मिल जाएगा। Once you get the value of m is equal to 3, वही जो y is equal to mx था उसमें इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करो, देयरफॉर आपका इक्वेशन हो जाएगा y is equal to 3x। Y को वहाँ पे लेके जाओ, it will become 3x minus y is equal to 0। ये रहा आपका सेकेंड इक्वेशन। तो आपके पास दो इक्वेशन थे बिकॉज आपके पास दो दो लाइंस थे यहाँ पे जिसके पास पॉइंट ए वन कॉमा थ्री था एंड वो जो कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा था sum of the intercepts is zero. तो if you have thought that यहाँ पे सिर्फ एक ही कंडीशन हो सकता था, एक ही इक्वेशन हो सकता था, आपने गलत बोला, यहाँ पे आपके पास दो थे। ये समझने के लिए थोड़ा टाइम लगता है एंड अगर आपको लगता है कि straight lines is one of the easiest chapters, no guys, the question itself becomes very much difficult in the competitive examination. आपको ये बहुत अच्छी तरह से समझना पड़ेगा। अगर आपको ये समझ में आ गया तो क्वेश्चन नंबर 11 ट्राई करते हैं। ये मैं आप लोग को असाइनमेंट देने वाला था, बट देन आई थॉट कि क्वेश्चन नंबर 10 आपको ग्रास्प नहीं हुआ रहेगा, डाइजेस्ट नहीं हुआ रहेगा, तो क्वेश्चन नंबर 11 से शायद आपका थोड़ा सा दिमाग आपको चलना लगे। यहाँ पे same to same type of question है, find the equations of lines which contains the point A three comma four, same लग रहा है, and making equal intercepts on the coordinate axis. Making equal intercept मतलब इस बार आपका इंटरसेप्ट का एडिशन जीरो नहीं हो रहा है, बट दोनों का इंटरसेप्ट इक्वल है। इसका मतलब है बच्चों अगर लाइन मेक्स इक्वल इंटरसेप्ट तो मैं बोल सकता हूं A is equal to B बन जाएगा, तो मेरा कंडीशन तो तैयार हो चुका है, A is equal to B.
अब मैं यहाँ पे यूज करूंगा double intercept form just like the previous one. तो हमें पता है x upon a plus y upon b is equal to 1, and हम यहाँ पे बोल सकते हैं बच्चों x upon a plus y upon b के जगह पे, b के जगह पे मैं a डाल सकता हूँ is equal to 1. And हमें पता है the line contains point A three comma four, तो मैं x and y के जगह पे 3 and 4 डाल सकता हूँ। तो this becomes 3 upon a plus 4 upon a is equal to 1. सबको पता है मर्ज कर सकते हैं, तो this become 7 upon a is equal to 1. आपको a का वैल्यू 7 मिल जाएगा। बट you all know बच्चों a का वैल्यू 7 मिला है, but a and b are equal, तो b का वैल्यू भी आपको 7 मिल जाएगा। Now the value that you have got, x intercept and y intercept जो आपको वैल्यू मिला है a is equal to 7 and b is equal to 7, ये आप लोग सब्सटीट्यूट कर सकते हैं आपका डबल इंटरसेप्ट फॉर्म में फिर से। तो what is that going to get over here? X upon a मतलब x upon 7 plus y upon 7 is equal to 1. Multiply throughout by 7 करोगे तो x plus y is equal to 7 हो जाएगा, जिसको मैं लिख सकता हूँ x plus y minus 7 is equal to 0. And आपका पहला इक्वेशन हो चुका है। अभी लग रहा है बच्चों थोड़ा बहुत, हाँ इतना भी डिफिकल्ट नहीं था। इनिशियली जब हम लोग पढ़ रहे थे तो इट वाज काइंड ऑफ एक नया चीज था ना, तो थोड़ा अलग लगा होगा, but if you have a look the question is easy. But हमें सिर्फ एक ही इक्वेशन मिला है अभी। अब चेक करो बच्चों यहाँ पे दूसरा कंडीशन पॉसिबल है क्या, मतलब a is equal to b तो लिख लिया मैंने, एक जनरल है जहां पे a and b are non zero terms, हाँ? इसलिए डबल इंटरसेप्ट फॉर्म यूज किया है ना, a and b are non zero terms. देख सकते हो a का वैल्यू 7 है एंड b का वैल्यू भी 7 है। बट ऐसा भी हो सकता है ना बच्चों कि ऑल्सो a का वैल्यू 0 हो सकता था एंड b का वैल्यू 0 भी तो हो सकता था, जहां पे मैं डबल इंटरसेप्ट फॉर्म नहीं यूज कर सकता था, राइट ना, it could have been that way as well. तो a का वैल्यू 0 एंड b का वैल्यू 0 होगा तो मैं यहाँ पे डबल इंटरसेप्ट फॉर्म नहीं यूज कर सकता, बट पॉइंट स्लोप फॉर्म यूज कर सकता हूं। अब मैंने आप लोगों को बोला था बच्चा a का वैल्यू 0 है एंड b का वैल्यू 0 है, मतलब this line passes through the origin. तो पासेस थ्रू द ओरिजिन मतलब आप यहाँ पे डबल पॉइंट फॉर्म मैंने लिख तो रखा है यहाँ पे, slope point, point slope form, y minus y1 is equal to m into x minus x1, but आपको ये लिखने की जरूरत थी क्या? बिल्कुल नहीं। अब डायरेक्टली लिख सकते थे बच्चों यहाँ पे y is equal to mx करके। Y is equal to mx में बच्चों मुझे m का वैल्यू नहीं पता है, but we all know that the line contains point A three comma four, मतलब ये जो लाइन है वो ए थ्री कॉमा फोर से पास हो रहा है, मतलब मैं यहाँ पे x का वैल्यू, अ, फोर डाल सक-, 3 डाल सकता हूँ एंड y का वैल्यू 4 डाल सकता हूँ, मतलब 4 is equal to m into 3 हो जाएगा, तो m का वैल्यू आपको फ्रैक्शन में मिलेगा, that is 4 upon 3। Now you have to substitute this in y is equal to mx, तो y is equal to 4 upon 3 into x हो जाएगा। आप 3 को मल्टीप्लाई करो तो 3y is equal to 4x हो जाएगा, फिर आप 3y को ले सकते हैं राइट में, तो 4x minus 3y is equal to 0 बन जाएगा, and that becomes the equation of the second line that satisfies the condition of this particular question, and it was as simple as that. तो होपफुली बच्चों आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 10 एंड क्वेश्चन नंबर 11 अभी पूरी तरह से समझ में आ चुका है। अगर नहीं समझा है तो प्लीज फिर से देख लेना, बिकॉज सेकंड कंडीशन को समझना थोड़ा टाइम लगता है, but I hope everyone has understood that. अभी क्वेश्चन नंबर 11 होने के बाद let's go for question number 12। अभी 12, 13 एंड 14 जो क्वेश्चन है वो एक तरह से सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन है, एंड बिलीव मी बहुत लेंदी क्वेश्चंस है।
Okay, find the equations of the altitudes of the triangle whose vertices are A two comma five, B six comma minus one and C minus four comma minus three. अच्छा चलो ठीक है, नहीं समझ में आ रहेगा क्वेश्चन तो मैं समझाने की कोशिश करता हूं। फाइंड द इक्वेशंस, फिर से यहाँ पे बहुत सारे हैं, ऑफ ऑल्टीट्यूड्स। अरे बाप रे, मतलब यहाँ पे एक ट्रायंगल की बात हो रही है। चलो आप लोग के लिए मैं एक ट्रायंगल बना के देता हूँ। ट्रायंगल में वर्टिसेस देके रखा है, ए है टू कॉमा फाइव, बी है six comma minus one and C है minus four comma minus three. उन्होंने बोला find the equations of the altitude. सबसे पहले ऑल्टीट्यूड का मतलब तो सबको पता है, ऑल्टीट्यूड का मतलब होता है अ परपेंडिकुलर ड्रॉन। तो ऑल्टीट्यूड्स बोला है, सभी लोगों को पता है बच्चों, a particular triangle will have three different altitudes. एक बीसी के ऊपर परपेंडिकुलर, एक एसी के ऊपर परपेंडिकुलर एंड एक एबी के ऊपर परपेंडिकुलर। एक छोटी सी बात है बच्चों, सबसे पहले डिस्क्लेमर दे देता हूं, पहले ही बोल देता हूं। यहाँ पे वैसे तो हमें तीन ऑल्टीट्यूड्स के तीन इक्वेशंस बनाने हैं, मैंने यहाँ पे सिर्फ एक ही इक्वेशन बना दिया है, बाकी का दो इक्वेशंस आप लोग खुद करोगे। If you really think that कि हमसे नहीं हो पाएगा, हम नहीं कर पाएंगे and all this things, then you are not best suited for 11th standard and 12th standard mathematics for science field. मैं सीधा बोल देता हूं, अगर आप लोग को ये सारे चीजें करनी है तो आपको खुद करना भी आना चाहिए। And I am not giving you something called rocket science वाले क्वेश्चंस नहीं दे रहा हूं, मैं आपको एक इक्वेशन खुद बना के तो दे ही रहा हूं, उसके बाद दूसरा एंड तीसरा इक्वेशन तो सेम ही प्रोसेस को आपको अप्रोच करना है, and that you something that you can easily do. तो अगर आप लोगों को उतना करना तो पड़ेगा, नहीं तो आप बोलोगे कि नहीं हमसे नहीं हो पाएगा, देन कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जिंदाबाद। Okay, have a look over here. तो मैं क्या करने वाला हूं, मैंने यहाँ पे एक ऑल्टीट्यूड बना दिया। अब ऑल्टीट्यूड जो बना है बच्चों, ऑब्वियसली वो एक ऑल्टीट्यूड हम कैसे बनाते हैं, ऊपर के वर्टेक्स से बनाते हैं, एंड बीसी को मैंने ऑल्टीट्यूड बना दिया, मान के चलो that meets at point D, and altitude बताने के लिए मैंने परपेंडिकुलर दिखा दिया। अब यहाँ पे सवाल यह उठता है बच्चों कि मुझे यहाँ पे किसका इक्वेशन निकालना है, ऑल्टीट्यूड, एंड यहाँ पे ऑल्टीट्यूड कौन है, AD, one of the altitudes. और भी ऑल्टीट्यूड बनने वाले हैं, वो आप लोग खुद निकालोगे। तो एडी का ऑल्टीट्यूड निकालना है, तो मैं सोच में पड़ रहा था कि चलो एडी का ऑल्टीट्यूड अगर मुझे निकालना है तो मेरे पास डी का, अ, कोऑर्डिनेट पता होना चाहिए था, तो मैं टू पॉइंट फॉर्म यूज कर सकता था। तो बहुत सारे बच्चों को लगता है अरे वो तो आसानी से निकलेगा, मिड पॉइंट तो है, वो मिड पॉइंट निकालते हैं, बीसी का मिड पॉइंट है डी। यही पे सबसे बड़ी गलती आप लोग करते हो बच्चों। ऑल्टीट्यूड बोला है, मीडियन बोला है क्या, क्या यहाँ पे मिड पॉइंट बोला है क्या, कुछ भी बोला है क्या? नहीं। ऑल्टीट्यूड ऐसा नहीं होता है कि जरूरी नहीं है कि वो बी और सी के बीच में मिड पॉइंट में ही लाई करता हो, बिल्कुल नहीं, ये गलत है। तो यहाँ पे D is not the mid point, AD is the altitude. मेरे डायग्राम में भले ऐसा लग रहा होगा वो कि वो D is the mid point over here, but that's not the case. Okay, altitude है तो मेरे पास दूसरा पॉइंट नहीं है मैं मिड पॉइंट से नहीं निकाल सकता, तो मैं कैसे निकालूं? सिंपल है बच्चों, यहाँ पे मैं क्या करूंगा मालूम है, मैं स्लोप का इस्तेमाल करूंगा। So I think I have told you a concept called as The slope of perpendicular lines का प्रोडक्ट अगर हम निकालेंगे तो वो माइनस वन देता है। कुछ याद आ रहा है? लेक्चर नंबर थ्री में पढ़ाई किया, लेक्चर नंबर थ्री नहीं टू में कुछ तो पढ़ाई किया हम लोग ने उसको, that whenever the two lines are perpendicular to each other then the product of their slopes is always equal to minus one. Please पढ़ लेना ये m1 multiplied by m2 हमेशा माइनस वन होता है। तो मैं यहाँ पे कहाँ इस्तेमाल करने वाला हूं, मैं सबसे पहला स्लोप ऑफ बीसी निकालूंगा। मैं जो बीसी आपको दिख रहा है नीचे उसका स्लोप निकालूंगा, क्योंकि उसका स्लोप निकालना आसान है। मेरे पास दो पॉइंट्स है, मैं स्लोप निकाल सकता हूं with the formula y2 minus y1 divided by x2 minus x1। y2 minus y1 मतलब minus three minus of minus one, मतलब माइनस थ्री प्लस वन हो जाएगा, divided by x2 minus x1 मतलब माइनस फोर माइनस सिक्स हो जाएगा। अगर आप इसको सॉल्व करोगे माइनस थ्री प्लस वन होता है minus two, minus four minus six होता है minus ten, minus two upon minus ten मतलब वन अपॉन फाइव। तो मुझे यहाँ पे वन अपॉन फाइव मिलेगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को एक छोटा सा शॉर्टकट देने वाला हूं, बट अभी नहीं, पहले इसको लिख लेते हैं। सबको पता है बच्चों स्लोप ऑफ बीसी मिला है and BC and AD are perpendicular to each other. तो अगर दोनों एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर है तो उनका प्रोडक्ट ऑफ द स्लोप हमेशा माइनस वन होता है। मतलब slope of BC multiplied by slope of AD हमेशा माइनस वन होगा। ये एक अंडरस्टैंड करना आपको पता होना चाहिए। तो बच्चों स्लोप ऑफ बीसी अगर आप सब्सटीट्यूट भी करते हो जो कि वन अपॉन फाइव, तो one upon five into slope of AD minus one देगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो स्लोप ऑफ एडी कितना मिलना चाहिए, माइनस फाइव मिलना चाहिए। तो आपको स्लोप ऑफ एडी मिल गया माइनस फाइव। अब यहाँ पे आप लोग को इतना सब कुछ नहीं करना है, तो मैं आपको एक शॉर्टकट देना चाहता हूँ, वो इतना सिंपल है, बट ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। बच्चों whenever the two lines are perpendicular to each other, तो किसी एक का स्लोप अगर आपको पता रहेगा तो दूसरे का स्लोप कैसे निकालने का मालूम है, it is always the negative reciprocal. फिर से बोलता हूं, अगर दो लाइंस एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर है एंड अगर आपको एक स्लोप ऑलरेडी पता रहेगा तो दूसरे का स्लोप कैसे निकालने का, it is always the negative reciprocal. Negative reciprocal मतलब पहली बात उस नंबर का रेसिप्रोकल करने का, फिर उसका साइन बदल देने का। मतलब अगर आप देखोगे स्लोप ऑफ बीसी कितना है वन अपॉन फाइव, तो दूसरे का स्लोप कितना होगा जो परपेंडिकुलर है, तो वन अपॉन फाइव का रेसिप्रोकल लो, कितना हो गया फाइव। एंड फाइव निकालने के बाद वो, वो पॉजिटिव था ना, तो उसका नेगेटिव कर देने का मतलब कितना हो गया माइनस फाइव, तो आपको माइनस फाइव मिला। समझ में आ रहा है? This is a shortcut that you can use guys, it's a very important shortcut, everyone uses that, आपको भी पता होना चाहिए इसलिए बता दिया। यहाँ मैंने लॉन्ग कट बता दिया, बट कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में आप फटाफट कर देने का। वन अपॉन फाइव है तो माइनस फाइव हो जाएगा, वेरी सिंपल थिंग। ओके, तो स्लोप ऑफ एडी मिल गया। अब आप सोच में पड़ रहे होंगे कि स्लोप ऑफ एडी क्यों निकाला सर, सिंपल है, एडी का इक्वेशन चाहिए। एडी का इक्वेशन के लिए मेरे पास एक पॉइंट का कोऑर्डिनेट है जो कि ए का है, एंड अभी तो मुझे स्लोप भी मिल गया, मतलब मुझे मेरे पास स्लोप है मेरे पास एंड मेरे पास पॉइंट है, तो which form, point slope form. I can use point slope form over here, that is y minus y one is equal to m multiplied by x minus x one. यहां पे बच्चों आप लोग को वैल्यू डालना है, तो y minus y one is equal to m into x minus x one में क्या होगा, y minus five हो जाएगा इज इक्वल टू m का वैल्यू माइनस फाइव मिला था, x minus two हो जाएगा। यहाँ पे बच्चों और कुछ नहीं है, बस सॉल्व करना है। y minus five is equal to minus five x plus ten होगा, then minus five x को उधर लेके जाओ, तो फाइव एक्स हो जाएगा, y उधर ही रहने दो, एंड फिर माइनस फाइव उधर ही है तो टेन को उधर लेके जाओ माइनस टेन, तो हो जाएगा minus fifteen is equal to zero. And that's how you got an equation over here, five x plus y minus fifteen is equal to zero. आपको सबसे पहले ऑल्टीट्यूड का इक्वेशन मिल चुका and it was as simple as that. अब सच बताओ बच्चों, क्या आप लोग यहां से पॉइंट बी से एसी को एक ऑल्टीट्यूड बनाओगे तो उसका इक्वेशन नहीं बना सकते क्या? बना सकते हो ना। आपको एसी का स्लोप बनाना पड़ेगा, स्लोप निकाल के इसका नेगेटिव रेसिप्रोकल करोगे तो आपको ये जो बी से लेकर कौन सा बीई करके मान के चलो, उसका आपको स्लोप मिलेगा। ये स्लोप मिलने के बाद स्लोप भी पता है, उसका पॉइंट भी पता है, पॉइंट स्लोप करोगे तो आपको बीई मिल जाएगा। सिमिलरली आपको इधर भी करना पड़ेगा। मुझे पता है इक्वेशन करने के लिए ये जो क्वेश्चन है बहुत लेंथी है, बट आपको किसने बोला है कि सारे एक साथ करो? आप कोई भी एक चीज ले लो, बाद में सी से लेकर एफ तक एक ऑल्टीट्यूड बनाओ एंड खुद से कब जब भी टाइम मिलेगा तब कर लो एंड चेक करो आपके टेक्स्ट बुक के पीछे आंसर मैच कर रहा है कि नहीं। You will definitely get the answer and it's too easy to understand. Clear with this concept guys? बहुत इजी है। तो बाकी के दो ऑल्टीट्यूड्स का काम मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूं because उसमें कुछ एक्सप्लेन करने जैसा नहीं है, it's a self explanatory thing, you can easily do that. Okay, तो जाते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के पास। अगेन शॉर्टकट यहाँ पे, find the equations of the perpendicular bisectors बोला है अभी, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स, अभी ऑल्टीट्यूड था, अब perpendicular bisectors of the sides of the triangle whose vertices are P, Q and R respectively. मतलब इन शॉर्ट क्या बोला है कि आपके पास एक ट्रायंगल है एंड ट्रायंगल में आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स, तो मैंने यहाँ पे देखो पी निकाला, क्यू निकाला, आर निकाला एंड मैंने एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकाला जो कि मान के चलो एक पॉइंट ए करके मैंने कहीं पे भी लिया है उस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे एंड यहाँ पे पॉइंट डी पे वो मीट कर रहा है एंड ये परपेंडिकुलर है। एंड हाँ, मैंने बाइसेक्टर का साइन नहीं दिखाया है बट आप समझ जाओ बच्चों, इट्स वेरी इजी। यहाँ पे आप लोग को बाइसेक्टर का मिल गया, तो बाइसेक्टर है आपके पास, आपके परपेंडिकुलर है, everything is given over here. यहाँ पे बच्चे एक और कंफ्यूज हो जाते हैं, बच्चों को लगता है कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को अगर मैं पूरा एक्सटेंड कर लिया था ऊपर तो पॉइंट पी को मिल जाता। बिल्कुल नहीं, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आपके पॉइंट पी को ही मिलेगा, इसका कोई गारंटी नहीं होता है। तो यहाँ पे आपके पास एक भी पॉइंट नहीं है। पिछले वाले क्वेश्चन में एटलीस्ट आपके पास एक तो पॉइंट था, आपको स्लोप निकालना था, यहाँ पे आपके पास एक भी पॉइंट नहीं है बट आपको पॉइंट मिल जाएगा। देखो अगर आप लोग इसको क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे, फिर से बोलता हूं, यहाँ पे मैं तीन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स ड्रॉ कर सकता था बट बाकी के दो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स आप खुद करोगे, मैं सिर्फ एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आपको सिखाने वाला हूं। This question is similar to that of the previous one guys, there is only one difference. यहाँ पे आपको स्लोप निकालना है, उधर भी आपको स्लोप निकालना था बट यहाँ पे आपको पॉइंट नहीं दिया, उधर पॉइंट दिया था। तो this question becomes a bit more lengthy. तो पॉइंट कैसे निकालोगे, बहुत सिंपल है, आगे पढ़ाता हूं। पहली बात हम लोग स्लोप ही निकालेंगे, स्लोप ऑफ क्यू आर निकालेंगे, that is y two minus y one divided by x two minus x one. Y two minus y one मतलब minus three minus of minus two मतलब minus three plus two divided by minus five minus four हो जाएगा। माइनस थ्री प्लस टू होता है minus one, minus five minus four होता है minus nine, minus one upon minus nine मतलब वन अपॉन नाइन होगा। बच्चों यहाँ पे Q R and AD are perpendicular to each other, मतलब दोनों का स्लोप्स का मल्टीप्लीकेशन माइनस वन होगा। बट मैंने यहाँ पे आप लोग को एक शॉर्टकट बताया था कि अगर आप लोग को ऊपर वन अपॉन नाइन मिला है तो स्लोप क्या हो जाएगा दूसरे लाइन का, इट्स द नेगेटिव रेसिप्रोकल। तो वन अपॉन नाइन का हो जाएगा नाइन एंड नेगेटिव डाल देना वहां पे, तो it will become minus nine. Check किया, सेम है। तो यहाँ मुझे स्लोप ऑफ एडी मिल गया, बट सिर्फ स्लोप से मेरा काम नहीं चलेगा, क्योंकि मुझे अगर पॉइंट स्लोप फॉर्म भी यूज करना रहेगा तो मेरे पास स्लोप तो है बट मेरे पास पॉइंट नहीं है। तो पॉइंट किसका है? लास्ट टाइम मेरे पास ए का पॉइंट कुछ तो था, यहाँ पे नहीं है। But if you have a look, question में क्या लिखा है, this is a perpendicular bisector. तो this is a bisector this time. तो बाइसेक्टर है मतलब कहना है इसे पॉइंट डी जो है वो एक मिड पॉइंट का काम कर रहा है। हो गया काम, मिड पॉइंट का काम कर रहा है मतलब मैं मिड पॉइंट फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ। डेफिनेटली मिड पॉइंट फॉर्मूला निकालूंगा तो मुझे कोऑर्डिनेट्स ऑफ डी निकाल मिलेगा four plus of minus five, मतलब four minus five divided by two and then minus two minus three divided by two. Simple. इसको सॉल्व करना सभी लोगों को आता है बच्चों, सॉल्व करोगे तो हो जाएगा minus one upon two and minus five upon two, दोनों भी फ्रैक्शन में मिल रहा है, बोरिंग स्टफ, बट आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे बच्चों मैंने यहाँ पे लिख भी लिया है कि पॉइंट डी मिल चुका है minus half and minus five upon two. अब मेरा यहाँ पे पॉइंट भी तैयार है, अब मेरा यहाँ पे स्लोप भी तैयार है। स्लोप कितना है बच्चों, माइनस नाइन। तो आप यहाँ पे पॉइंट स्लोप फॉर्म यूज कर सकते हो, y minus y one is equal to m into x minus x one. Y minus y one मतलब y minus of minus five by two मतलब y plus five by two is equal to m का वैल्यू माइनस नाइन मिला था and x minus of minus half मतलब x plus half. Simple है। इस चीज को सॉल्व करना बड़ा आसान है बच्चों, वैसे दिखने के लिए थोड़ा डिफिकल्ट लगता होगा ये, बट इतना भी डिफिकल्ट नहीं है। आप इसको कैसे कर सकते हो, पहला माइनस नाइन को मल्टीप्लाई कर सकते हो थ्रू आउट, तो y plus five by two is equal to minus nine x minus nine upon two होगा। इसको अगर आपको फ्रैक्शन थोड़ा डेंजरस लग रहा है तो एक काम करो, मल्टीप्लाई थ्रू आउट बाय टू कर लो, इजी होगा। मल्टीप्लाई थ्रू आउट बाय टू करोगे तो y का बन जाएगा टू वाई बन जाएगा, फाइव बाई टू का सिर्फ फाइव बचेगा, माइनस नाइन एक्स का माइनस एटीन एक्स बनेगा एंड नाइन अपॉन टू का सिर्फ माइनस नाइन बचेगा, क्योंकि टू से मल्टीप्लाई किया हर एक को। अब आप लोग क्या कर सकते हो, सारे चीजों को लेफ्ट में लेके जाओ, माइनस एटीन एक्स हो जाएगा eighteen x, two y will remain the two y as it is, minus nine उधर जाएगा तो five plus nine, five plus nine fourteen होता है। ये आपका इक्वेशन है। डिवाइड थ्रू आउट बाय टू कर लो, because you can simply divide this throughout by two, you get nine x plus y plus seven is equal to zero and that's your required equation over here and it was as simple as that. तो देख सकते हो बच्चों कैसा इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, सिर्फ आपके पास एक स्लोप की जरूरत थी तो हमने स्लोप निकाला, पॉइंट की जरूरत थी तो हमने पॉइंट निकाला एंड पॉइंट स्लोप फॉर्म का इस्तेमाल किया एंड आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन मिला। तो आप देख सकते हो बच्चों इतना लेंदी है ये, एक ऑल्टीट्यूड निकालने के लिए इतना टाइम लग रहा है मुझे, तो बाकी के दो ऑल्टीट्यूड निकालने के लिए खाली फुकट का वीडियो बड़ा हो जाएगा एंड टाइम लग जाएगा। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूं यहाँ पे, I am not going to consider बाकी दोनों इक्वेशंस, वो आप लोग खुद कर सकते हैं। Is that clear to every student? तो इतना आप लोग कर लेना।
बाकी के दो इक्वेशंस आप खुद बना लेना, आप लोग को जम जाएगा, not difficult to understand. And हम लोग यहाँ पे सिर्फ एक बेसिक फंडामेंटल सिखाऊँगा मैं आप लोगों को, बाकी सेम टू सेम आप लोग कर सकते हैं, इट्स वर्थ। क्वेश्चन नंबर 14 में जाते हैं बच्चों, यहाँ पे वो है find the coordinates of the orthocentre of the triangle whose vertices are A two comma minus two, B one comma one and C minus one comma zero. Very simple thing to understand. अभी इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करने का है, बड़ा सिंपल है बच्चों। अ, यहाँ पे ऑर्थो सेंटर की बात हुई है, बट अगर आप लोग को ऑर्थो सेंटर का मीनिंग नहीं पता रहेगा ना बच्चों, तो आप लोग ये क्वेश्चन कुछ भी करो आपको नहीं आएगा। ऑर्थो सेंटर के बारे में बताने से पहले मैं आपको ट्रायंगल बना के देता हूँ। यहाँ पे ए है, बी है एंड सी है, सारे कोऑर्डिनेट्स देकर रखा है। ऑर्थो सेंटर एक पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस होता है। पॉइंट ऑफ कॉन्करेंसेस बहुत सारे हैं बच्चों, इन सेंटर है, सरकम सेंटर है, अ, अपना क्या सेंट्रॉइड है, फिर ऑर्थो सेंटर है एंड मेनी मोर। ये हर एक अपना अपना एक अलग अलग रोल प्ले करता है। तो ऑर्थो सेंटर क्या करता है मालूम है? Orthocentre is the point of concurrence. Concurrence मतलब जहाँ पे सारे लाइंस मीट होकर एक पॉइंट में मीट होते हैं। तो यह पॉइंट ऑफ कॉन्करेंस कैसे मिलता है? By joining all the altitudes. तो हमारे पास ट्रायंगल में तीन ऑल्टीट्यूड्स होते हैं। ऑल्टीट्यूड मतलब perpendicular drawn from the vertices. तो वर्टेक्स से मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, तीनों जगह से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया वर्टेक्स से, तो एक पॉइंट में मिल जाएगा वो। उस पॉइंट को बोलते हैं ऑर्थो सेंटर। नहीं समझ में आया? ये देखो, मैंने ए से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, मान के चलो वो डी पॉइंट में मिल रहा है वर्टेक्स से। फिर बी से मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, मान के चलो वो ई पॉइंट में मिल रहा है। एंड मैंने सी से ड्रॉ कर दिया, मान के चलो वो एफ पॉइंट में मिल रहा है। तो आप देख सकते हो सारे जब मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिए सारे वर्टिसेस से, तो वो एक पॉइंट में ही आकर मिल रहा है। देखो दिख रहा है, उस पॉइंट को बच्चों मैं यहाँ पे बोलूँगा पॉइंट ओ, एंड वो है मेरा ऑर्थो सेंटर। अब सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है गाइस, यहाँ पे उन्होंने बोला है कि हमें इक्वेशन नहीं चाहिए इस बार। इतने टाइम से बोल रहे थे इक्वेशन निकालो, इक्वेशन निकालो, इस बार इक्वेशन नहीं मांग रहे, वो बोल रहे हैं कि जो ऑर्थो सेंटर आपको दिख रहा है उसका मुझे कोऑर्डिनेट चाहिए। क्वेश्चन थोड़ा ट्विस्टी है, थोड़ा डिफिकल्ट लगता है बच्चों को। Try understanding, step by step समझो, बहुत इजी लगेगा। अगर आप स्टेप बाय स्टेप नहीं समझे तो खत्म। Okay, let's try to understand. यहाँ पे ना बच्चों, वैसे तो मेरे पास तीन तीन लाइन्स है जिससे मैं ऑर्थो सेंटर बना सकता हूँ, बट आपको पता है बच्चों तीन और, अ, तीन लाइंस की आपको कोई जरूरत नहीं, तीन ऑल्टीट्यूड्स को लेने की जरूरत नहीं, आप कोई भी दो ऑल्टीट्यूड्स ले सकते हैं। But let me help you out with the same thing. हम फिर से स्लोप निकालेंगे, स्लोप ऑफ बीसी निकालेंगे बच्चों यहाँ पे। एंड स्लोप ऑफ जो बीसी होता है वो हम लोग को पता है y two minus y one divided by x two minus x one है। अब यहाँ पे y two minus y one divide by x two minus x one करेंगे तो अपना same formula zero minus one divided by, uh, minus one minus one, and सबको पता है इसका आंसर कितना मिलने वाला है, हाफ मिलने वाला है। तो I got the answer to be half. अब स्लोप ऑफ बीसी मिला तो everyone tell me slope of AD कितना हो जाएगा। अभी थोड़ा शॉर्टकट यूज करते हैं, मैं यहाँ पे नहीं यूज किया हूँ बट आप यूज कर लेना। Uh, स्लोप ऑफ एडी कितना हो जाएगा, that will always be negative reciprocal. तो हाफ का रेसिप्रोकल होता है टू एंड माइनस होगा, तो यहाँ पे आंसर होगा माइनस टू। लेट्स सी कितना मिल रहा है, माइनस टू। देखा, तो वही आंसर मिला आप लोग को, शॉर्टकट यूज कर लिया, slope of AD is equal to minus two use किया तो मुझे स्लोप ऑफ एडी मिल चुका। अब आप सोच में पड़ रहे होंगे स्लोप तो मिल गया है एडी का एंड पॉइंट भी है, तो क्या पॉइंट स्लोप यूज कर सकते हैं? Definitely. So this question looks the same. Point slope form use करेंगे, y minus y one is equal to m into x minus x one, तो y माइनस वाई वन मतलब y माइनस ऑफ माइनस टू मतलब y plus two is equal to slope है minus two multiplied by x minus x one मतलब x minus two, because A point देखे रखा है ना बच्चों एडी में, तो आप लोग यहाँ पे फॉर्मूला यूज करोगे तो क्या हो जाएगा, y plus two is equal to minus two x plus four होगा। सारे टर्म्स को उधर लेके जाओ एंड इस बार मैंने थोड़ा स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं लिया इक्वेशन, इसके पीछे का रीजन मैं बाद में बताऊंगा। माइनस टू एक्स उधर जाएगा तो टू एक्स प्लस वाई हो जाएगा, टू को उधर लेके जाओ प्लस टू हो जाएगा। मैंने इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दिया। आप बोल रहे हो कि ये क्या है, ध्यान से सुनो। यहां पे इतना होने के बाद में now what I am going to do is I am going to take another altitude. अब मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ मैं बीई ऑल्टीट्यूड लेता हूँ, तो बीई ऑल्टीट्यूड के लिए मुझे, मुझे किसका स्लोप लेना पड़ेगा, मुझे एसी का स्लोप लेना पड़ेगा। Slope of AC same to same formula use करूंगा, y two minus y one divided by x two minus x one. तो मतलब y two minus y one मतलब यहाँ पे एसी है ना, तो कितना हो जाएगा minus zero minus of minus two मतलब zero plus two divided by minus one minus two हो जाएगा। जीरो प्लस टू होता है टू, माइनस वन माइनस टू होता है, अ, माइनस थ्री, तो ये माइनस टू अपॉन थ्री देगा। बच्चों स्लोप ऑफ एसी निकाला है तो slope of, uh, what do you call it B निकल सकता है ना। शॉर्टकट यूज करोगे, मैंने यहाँ पे पूरा स्टेटमेंट तो लिख लिया है बट आपको पता है कि इसका स्लोप कितना होने वाला है। It's a negative reciprocal, two upon three का रेसिप्रोकल करो थ्री अपॉन टू होगा, एंड नेगेटिव ऑलरेडी है तो नेगेटिव का नेगेटिव कितना होगा, पॉजिटिव, तो it will become three upon two over here. तो स्लोप ऑफ बी जो है हमें थ्री अपॉन टू मिल जाएगा। अब याद करो बच्चों स्लोप थ्री अपॉन टू। अब मैं यहाँ पे पॉइंट स्लोप फॉर्म यूज कर सकता हूँ, y minus y one is equal to m into x minus x one, yes. तो y माइनस वाई वन, इस बार बच्चों आप लोग बीई के बारे में बात कर रहे हो तो उसका, अ, एक्स वन और वाई वन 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 है, तो y minus one is equal to m का वैल्यू थ्री बाई टू मिला था एंड x minus one है, मल्टीप्लाई थ्रू आउट बाई टू करो या फिर टू को उधर लेके जाओ तो हो जाएगा two y minus two is equal to three x minus three. तो three x one minus three उधर रहने तो टू आई को उधर लेके जाओ तो three x minus two y हो जाएगा एंड माइनस थ्री को उधर लेके जाओ तो वन होगा, तो three x minus two y is equal to one मिलेगा, इक्वेशन नंबर टू। अब आपको मैंने बताया था बच्चों यहाँ पे उन्होंने हमसे इक्वेशन नहीं मांगा था, वैसे तो मुझे दो इक्वेशंस ऑलरेडी मिल चुके हैं बट उन्होंने इक्वेशन नहीं मांगा था, उन्होंने हमसे coordinates of the orthocentre मांगा था। अब मैं यहाँ पे तीसरा जो सीएफ करके दिख रहा है ना उसका इक्वेशन नहीं निकाल रहा हूं। Why am I not doing? Because I think these two equations are more than enough. अब देखो बच्चों, अगर आप देखोगे एडी जो है उसमें भी ओ है, अगर आप देखोगे बीई जो है उसमें भी ओ है, मतलब point O is actually a common point for both of them, and common point मतलब it has a unique solution.
मतलब हमने देखा था बच्चा यहाँ पे AD also has the point O and B also has the point O, तो उनका कॉमन सॉल्यूशन जो होगा वो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा। हमने टेंथ में पढ़ाई किया था। Whenever the two lines meet each other, the point of intersection is called as the common solution between them. And a common solution कैसे निकाला जाता था? By solving the simultaneous equation. अब इक्वेशन नंबर वन आपको मिला है एंड इक्वेशन नंबर टू आपको मिला है। साइमल्टेनियसली इसको दोनों को सॉल्व कर लेते हो ना, जो कि मैंने यहाँ पे लिखा है सॉल्विंग वन एंड टू। आप सॉल्व कर लेना बच्चों, इक्वेशन नंबर वन पीछे दिया था वो कॉपी कर दो एंड इक्वेशन नंबर टू आपके सामने दिया है उसको दोनों को सॉल्व करो, आपको एक्स एंड वाई का वैल्यू मिल जाएगा। एक्स का वैल्यू थोड़ा फ्रैक्शन में मिलता है फाइव अपॉन सेवन एंड उसके वजह से वाई का वैल्यू भी फ्रैक्शन में मिलता है फोर अपॉन सेवन। तो आपको एक्स का वैल्यू मिला, वाई का वैल्यू मिला, that's the point of intersection and that point of intersection is nothing but the point of coordinates of the point O and O is nothing but the orthocentre. तो आप फाइनल स्टेटमेंट चाहो तो लिख सकते हैं, the coordinates of the orthocentre of this particular triangle is five comma five upon seven comma four upon seven, and this is how you complete this question and it was as simple as that. Lengthy था बट आपको ऐसा सॉल्व करना था इसको। तो यहाँ पे सिर्फ इक्वेशन नहीं मांगा था, उन इक्वेशन को सॉल्व करके आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी निकालना था जो कि कोऑर्डिनेट्स थे। समझ में आ गया? इस हिसाब से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन होने के बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में जाते हैं एंड ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी था। Okay, so I wanted to give this also as an assignment but पढ़ा लेता हूँ। N three comma minus four is the foot of the perpendicular drawn from the origin to line L. Find the equation of line L. Question ही नहीं समझ में आता है इसलिए सॉल्व नहीं कर पाते, बट क्वेश्चन समझ में आ गया ना डायग्राम बना के तो इजी है। उन्होंने क्या बोला कि find the equation of line L. तो एक लाइन एल करके मान लो ये है मेरा line L. N three comma minus four is the foot of the perpendicular drawn. तो लाइन एल को मैंने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये रहा मेरा परपेंडिकुलर। एंड परपेंडिकुलर में point N is lying in the foot. Foot का मतलब होता है बच्चों जहां पे वो एंड पॉइंट होता है ना वो फुट होता है। मतलब ये, ये जो आपको परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है उसमें जो पॉइंट है वो फुट है उसका। जाहिर सी बात है हमारे बच्चे बॉडी में भी फीट कहाँ पे होता है, फुट कहाँ पे होता है, नीचे होता है ना, पैरों के यहाँ पे। तो यहाँ पे वो ऐसा ही है, फुट ऑफ द परपेंडिकुलर मतलब परपेंडिकुलर जहां पे ड्रॉ किया तो उसका फुट मतलब ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ना नीचे का पार्ट वो। तो एन है three comma minus four and N three comma four is the foot of the perpendicular drawn from the origin. तो ये जो परपेंडिकुलर आपने ड्रॉ किया ना वो ओरिजिन से गुजर रहा है, तो आपको ऊपर ओरिजिन भी रहा होगा कहीं ना कहीं से। तो अभी समझ में आ रहा है, लाइन एल है उसको मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, वो ओरिजिन से निकला है तो ओरिजिन है ऊपर एंड नीचे जाकर पॉइंट एल में फुट में कौन है, एन थ्री कॉमा माइनस फोर है एंड आपको इक्वेशन ऑफ लाइन एल निकालना है। चिंदी है, दोनों लाइन एक दूसरे के साथ परपेंडिकुलर है, तो मुझे अगर लाइन एल के बारे में जानना है तो मुझे पहला ओ एन लाइन के बारे में कुछ जानना पड़ेगा। ओ एन में मेरे पास दोनों पॉइंट्स देके रखे हैं बच्चों, तो ओ एन के दोनों पॉइंट्स पता है मुझे, तो क्या मैं स्लोप निकाल सकता हूं उसका? डेफिनेटली। तो I am going to find out the slope of O N just like previous one, y two minus y one divided by x two minus x one.
तो y two minus y one मतलब क्या करेंगे बच्चों, minus four minus zero divided by x two minus x one मतलब थ्री माइनस जीरो। इसका आंसर आपको मिलेगा माइनस फोर अपॉन थ्री। जैसे ही आपको माइनस फोर अपॉन थ्री मिलेगा, अब थोड़ा शॉर्टकट यूज करते हैं बच्चों। अगर स्लोप ऑफ ओ एन आपको मिला है तो स्लोप ऑफ एल नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हो, वो दोनों परपेंडिकुलर है एक दूसरे के साथ, मतलब नेगेटिव रेसिप्रोकल। तो माइनस फोर अपॉन थ्री का नेगेटिव रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा, पॉजिटिव थ्री अपॉन फोर। तो slope of L N is equal to three upon four हो जाएगा। Very simple. Okay, slope of L N मिल गया आप लोग को, लाइन एल भी लिख सकते थे या फिर एल एन भी लिख सकते थे। स्लोप ऑफ एल एन मिला, स्लोप मिला, and point N is lying on that line, तो उसका पॉइंट भी मिला, पॉइंट मिला, स्लोप मिला, पॉइंट मिला, स्लोप मिला। कौन सा फॉर्मूला? एब्सोल्युटली भाई पॉइंट स्लोप फॉर्म, खत्म। पॉइंट स्लोप फॉर्मूला का क्या यहाँ पे फॉर्म क्या था, y minus y one is equal to m into x minus x one. X one y one भी पता है three comma minus four and m भी पता है, तो y माइनस ऑफ माइनस फोर मतलब y प्लस फोर हो जाएगा इज इक्वल टू m का वैल्यू थ्री बाय फोर है, x माइनस एक्स वन मतलब एक्स वन का वैल्यू थ्री होगा। फोर को वहां पे लेके जाओ, it will become four into y plus four मतलब four y plus sixteen is equal to three x, uh, minus nine. फिर, uh, आप चाहो तो सारे टर्म्स को उधर लेके जा सकते हो, तो three x minus four y and minus nine minus sixteen होता है माइनस ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे three x minus four y minus twenty five या फिर three x minus four y is equal to twenty five भी लिख सकते थे, दोनों का मीनिंग सेम है। आप अगर यहाँ पे इज इक्वल टू ट्वेंटी फाइव नहीं लिखना चाहते, minus twenty five is equal to zero लिखना चाहते थे तो भी well and good guys, you could have written that way as well. मैं तो सजेस्ट करूंगा वैसे ही लिखो, three x minus four y minus twenty five is equal to zero लिख लो, and that's how you get the answer for this question as well, and it was as simple as that. तो this is how I have completed exercise 5.3 question number 15। तबियत थोड़ी खराब होने की वजह से वीडियो थोड़ा लेट आया होगा, but I hope everyone has understood this and please practice करते रहना, बिकॉज यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आप लोग के लिए आगे जाकर बहुत सारे चैप्टर्स में, इंक्लूडिंग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के chapters and the competitive examinations as well. And these all questions जो आज आप लोग को डिफिकल्ट लग रहे हैं will serve as the basic fundamental in your future. Okay, तो प्लीज पढ़ते रहना, इसको समझना, क्वेश्चंस को समझकर आराम से सॉल्व करना। Rest of the assignments that are given to you उसको करते रहना। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे बच्चों with an another concept, with another topic जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, and exercise 5.4 which will be the last lecture of this particular chapter. फिर we can conclude with this chapter to get to the functions topic as well. तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अगर वीडियो पसंद आया रहेगा तो don't forget to hit the Like button and share with all your friends and don't forget to Subscribe if you are new to the channel. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक take care of yourself, love you all, thank you so much and happy Learning.